नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है Aaradhya Kitchen में। आज हम बनाएँगे ginger garlic paste. जब हम market जाते हैं तो ख़रीद कर रेडीमेड ले आते हैं और फ्रिज में स्टोर करके रखते हैं, लेकिन अब इसकी झंझट नहीं है। अब हम बनाएँगे घर पे home made ginger garlic paste. तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने 250 ग्राम लहसुन लिया है। लहसुन को छील कर अच्छे से साफ़ करके लिया है। फिर हम यहाँ पे 250 ग्राम उसके साथ में ही अदरक लिया है। इसका, इसको धो कर छील कर अच्छे से बारीक बारीक काट के सुखा लिया है। किसी में पानी नहीं होना चाहिए, दोनों अदरक लहसुन दोनों सूखा होना चाहिए। फिर हम इसके लिए लेंगे एक ब्लेंडिंग जार। हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन, फिर इसके बाद अदरक ऐड कर लेंगे। दोनों को साथ में हम ऐड करके पीसेंगे। इसमें पानी नहीं मिलाना है, पानी इसमें होता है अदरक में भी लहसुन में भी। आप चाहे तो दोनों अलग-अलग पीस सकते हैं, आपको पीसने में अगर आसानी ना हो तो। वैसे दोनों एक साथ में पीसेंगे तो आसानी से पिस जाएगा। तो यहाँ पर हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं प्लेट में Adrak Lahsun Pest को। अगर हम कुछ बनाते हैं Adrak Lahsun Pest नहीं रहता है तो हमें बड़ी झंझट लगती है, इसलिए आज हम बनाकर ही स्टोर करेंगे फ्रिज में। ये आपको छः से सात महीने साल भर स्टोर कर सकते हैं, चलेगा अच्छे से, ये ख़राब नहीं होगा। इस स्टाइल में बनाएँगे तो मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है, उसमें चार चम्मच तेल डालेंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तेल हमारा अच्छे से गर्म होना चाहिए। जब तक तेल में धुएँ ना निकल जाए तब तक नहीं डालना है लहसुन अदरक पेस्ट। तेल हमारा अच्छा गर्म हो। अब हम पेस्ट को पैन में ऐड करेंगे। इसे 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे और इसको कंटिन्यू बराबर चलाना है, जिससे ये जले ना, नहीं तो तलवे में चिपकने लगता है। जब तक इसका पानी ना सूख जाए आप इसको भूनते रहिए। अब यहाँ पर हम एक टीस्पून नमक डाल देंगे। वापस से इसको हम मिलाएँगे, अच्छे से चलाएँगे। जब तक इसमें तेल रिलीज़ ना होने लगे तब तक आप इसको भूनते रहिए। अच्छी खुशबू आ रही है, हमारा पेस्ट बहुत महक रहा है। अब हमको बाज़ार से लाके स्टोर नहीं करना है लहसुन अदरक पेस्ट, अब हम घर पे बना सकते हैं। और ये एयर टाइट कंटेनर में आप भर के रख लीजिए फ्रिज में, ये आपका सालों साल चलेगा, ये ख़राब होने वाला नहीं है।
तो हम गैस बंद कर देते हैं, हमारा भुन गया है पेस्ट, कलर अच्छा आ गया है। अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। इसको हम प्लेट में निकाल के रखेंगे। ठंडा जब हो जाएगा एयर टाइट कंटेनर में भर के फ्रिज में रख लेंगे। इसको प्लास्टिक के कंटेनर में नहीं भरना है, इसे कांच के कंटेनर में भर के रखना है फ्रिज में। इसमें फफूंदी नहीं लगेगी, ये कभी ख़राब नहीं होगा। जब आपको ज़रूरत है तो आप सूखे चम्मच से, सूखे हाथ से निकालिएगा। तो हमारा पेस्ट बन के रेडी है। आप बताइए कैसा लगा हमारा वीडियो, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय दोस्तों।